Amit Syngle साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका and congratulations on good set of numbers. पहले तो सर बताइए, बढ़िया वॉल्यूम, बढ़िया वैल्यू ग्रोथ देखी है Q1 में, क्या ये ग्रोथ अब कंटिन्यू होगी for the rest of the quarters?
Uh, सबसे पहले मैं कहूँगा कि ओवरऑल uh, ये जो क्वार्टर गया है इसमें हमने बहुत अच्छा कंज्यूमर डिमांड देखा। ओवरऑल चाहे रिटेल मार्केट है चाहे प्रोजेक्ट्स मार्केट है, सब तरफ हमने एक अच्छी डिमांड देखी ओवरऑल। और हम समझते हैं कि ये डिमांड छोटे शहरों में और बड़े शहरों में सब में हमें देखने में मिली है। और ये डिमांड रिटेल में भी और जो ओवरऑल जो कंस्ट्रक्शन सेगमेंट है, प्रोजेक्ट्स का सेगमेंट है, सॉरी इंस्टीट्यूशनल सेगमेंट है, सब जगह हमें देखने को मिली है। तो हम समझते हैं कि ओवरऑल ये जो डिमांड है, ये जो सेंटिमेंट है, ये काफी अच्छा हमें प्रोत्साहन मिला है। जो इन्फ्लेशन इसमें रही है उसकी तरफ से भी हमने कुछ प्राइस इंक्रीजेस मार्केट में लिए थे, किंतु ओवरऑल हमने कैलिब्रेटेड प्राइस इंक्रीजेस लिए ताकि डिमांड को हम ज्यादा अपसेट ना करें। तो आने वाले टाइम में हम समझते हैं कि ओवरऑल जिस तरह का इंडियन कंजम्पशन मार्केट है और जिस तरह से अब हम थोड़ा सा इन्फ्लेशन में सॉफ्टनिंग देख रहे हैं, उस सबको देखते हुए हमें लगता है कि डिमांड ओवरऑल बनी रहनी चाहिए। और हमें ये आशा है कि आने वाले टाइम में भी हम डबल डिजिट वॉल्यूम ग्रोथ की तरफ ही अपना पूरा संतुलन रखें।
वॉल्यूम ग्रोथ यहाँ पर मिलने की आप आशा रख रहे हैं तो अच्छा ही जाएगा अगले कुछ क्वार्टर्स में जो ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री है। सर वॉल्यूम ग्रोथ कैसी देखी गई in domestic decorative paint सेगमेंट, उस पर क्या व्यू है?
सो ओवरऑल जो डोमेस्टिक में वॉल्यूम ग्रोथ आई है, जैसे मैंने कहा कि छोटे शहरों में भी हमें अच्छा ग्रोथ मिला है और जो बड़े शहर हैं उनमें तो जो प्रीमियम और लग्जरी प्रोडक्ट्स हैं उसमें काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। इसके अलावा जो हमारा overall B to B business, जो प्रोजेक्ट्स का बिजनेस बोलते हैं, कंस्ट्रक्शन सेगमेंट में भी जो बिल्डर सेगमेंट है काफी अच्छा हमें सेल देखने को मिला है। तो हम समझते हैं कि ये जो ओवरऑल डिमांड है, एक कोविड का थोड़ा सा पेंटअप डिमांड भी है और मानसून से पहले जो ओवरऑल रिपेयर रेनोवेशन रहता है उसकी तरफ से भी एक अच्छा डिमांड निकल के आया है। तो ये डिमांड ओवरऑल हमारे हिसाब से बना रहना चाहिए। हाँ, जितना वॉल्यूम ग्रोथ इस क्वार्टर में आया है प्रोबेबली उतना नहीं, पर जैसे मैंने कहा डोमेस्टिक सेगमेंट में भी double digit definitely volume growth बना रहना चाहिए।
ओके, सो डोमेस्टिक सेगमेंट में भी डबल डिजिट ग्रोथ बनी रहनी चाहिए, ये आउटलुक है। सर, एक कंसर्न जो इस स्पेस में है वो है राइजिंग इन्फ्लेशन, जिसकी वजह से मार्जिन्स पर असर पड़ता है। हाँ, हालांकि हमने आपके मार्जिन्स तो बेहतर होते हुए देखे हैं, क्या आगे प्राइस प्रेशर्स को आ, कैसे हैंडल करेंगे, तो उसके लिए क्या पास ऑन करेंगे प्राइस हाइक्स? अभी तक आपने कितनी प्राइस हाइक्स ऑलरेडी ली हैं?
तो ओवरऑल अगर हम देखें कि इस क्वार्टर में 6% के करीब का इन्फ्लेशन रहा और हमने 2% तक का प्राइस इंक्रीज मार्केट में लिया ओवरऑल। इसके करके अगर आप देखें ओवरऑल ग्रॉस मार्जिन्स थोड़ा सा सीक्वेंशियली अगर देखें कम है, पर जो पीबीटीआईटी मार्जिन्स हैं उसमें बढ़ोतरी हुई है क्योंकि ऑपरेशनल एफिशिएंसीज पे हमने काफी अच्छा ध्यान दिया और प्रोडक्ट मिक्स भी हमारा इस क्वार्टर में अच्छा रहा। ओवरऑल आने वाले क्वार्टर में हमारी अपेक्षा ये है कि इन्फ्लेशन डेढ़ से दो परसेंट का रहेगा, क्योंकि जो अभी आप सॉफ्टनिंग प्राइसेस में देख रहे हैं, हम रुपी का डिप्रेस, डिप्रिसिएशन भी देख रहे हैं और हमारा इंपोर्ट कंपोनेंट काफी हैवी है जिसमें हम रॉ मटेरियल्स बाहर से लेते हैं। तो हमें जो टोटल सॉफ्टनिंग का इम्पैक्ट है उसको लेने में एक डेढ़ महीना लगेगा क्योंकि एग्जिस्टिंग इन्वेंट्री हमारे पास रहती है। और हम समझते हैं कि सेकंड क्वार्टर में डेढ़ से दो परसेंट का डेफिनेटली इम्पैक्ट रहेगा इन्फ्लेशन का। इसके करके हमने एक प्राइस इंक्रीज ऑफ 0.5% ऑलरेडी ले लिया है जो फर्स्ट अगस्त से लागू है। अगर इन्फ्लेशन में हमें और तेजी दिखती है या और चढ़ाव दिखता है तो हमें और प्राइस इंक्रीजेस भी मार्केट में रखने पड़ेंगे। हम सिचुएशन को वॉच कर रहे हैं काफी क्लोजली और देखते हैं कि इन्फ्लेशन कैसे जाता है, उसके करके हम आगे की अपनी प्राइस इंक्रीज की जो स्ट्रेटजी है वो निर्धारित करेंगे।
Okay, sure. So of course wait and watch approach है जैसा आप बता रहे हैं यहाँ पर, जैसे जैसे इन्फ्लेशन के क्यूज दिखेंगे उस हिसाब से आप प्राइस हाइक स्ट्रेटजी लेंगे। सर, डोमेस्टिक मार्केट की तो हमने बात की, वहां आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं डबल डिजिट ग्रोथ आएगी, बट मैं इंटरनेशनल मार्केट्स पर आपकी राय जानना चाहती हूँ, स्पेशली आपके की ग्लोबल यूनिट्स है जैसे श्रीलंका, बांग्लादेश, इजिप्ट, यहाँ पर काफी दिक्कतें हैं जो हम जानते हैं, इसकी वजह से किस तरीके का इम्पैक्ट आप प्रोडक्शन पर देख रहे हैं और इंटरनेशनल मार्केट्स में क्या ग्रोथ एंटिसिपेट कर रहे हैं overall for the company?
Double digit value growth हमारे पास आया है। नेपाल, बांग्लादेश, साउथ पैसिफिक जैसी इकोनॉमीज में हमारा काफी अच्छा प्रदर्शन रहा है। श्रीलंका में हालत थोड़ी ढीली चल रही है अभी, तो उसके करके हमने ओवरऑल अपना प्रोडक्शन थोड़ा सा श्रीलंका में कम किया है। और इजिप्ट और इथोपिया जो कि अफ्रीकन मार्केट्स हैं वहां पे भी थोड़ा फॉरेक्स का प्रॉब्लम चल रहा है, तो वहां भी ओवरऑल थोड़ी सी मुश्किलें हैं। पर हम समझते हैं कि जिस तरह से हमारी Asian markets specially Nepal, Bangladesh और मिडल ईस्टर्न मार्केट्स ओवरऑल बढ़ रही हैं, तो आशा हमारी यही है कि वहां पे भी जो डबल डिजिट का ग्रोथ है वो चालू रहना चाहिए प्रोग्राम।
हम्म। सर, लग्जरी और प्रीमियम पोर्टफोलियो ये अब कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है आपके ओवरऑल रेवेन्यूज में? हमने देखा है ऑफ लेट डिमांड भी इस पर्टिकुलर कैटेगरी में बढ़ते हुए नजर आ रही है, तो मार्जिन्स भी उसकी वजह से बेहतर होते हैं, तो अभी कितना कंट्रीब्यूशन और आगे क्या आउटलुक है सर उस पर?
सो, जो ओवरऑल लग्जरी प्रीमियम प्रोडक्ट्स हैं वो हमारे सारे कैटेगरीज में हैं, चाहे वो वुड फिनिशेस है, चाहे इमल्शंस है, चाहे वो वाटर प्रूफिंग की कैटेगरी है, तो हर जगह पे, चाहे वो टेक्सचर्स हैं, हर जगह पे हमारे पास लग्जरी और प्रीमियम कैटेगरी में हमारे पास प्रोडक्ट्स हैं। ओवरऑल इसका जो कंट्रीब्यूशन है काफी अच्छा है जिस तरह से आज की तारीख में हम देख रहे हैं, और ट्रेंड यही है कि इसका जो कंट्रीब्यूशन है ये इंक्रीज हो रहा है क्वार्टर बाय क्वार्टर। और ये देखते हुए हमें लगता है कि ओवरऑल जो प्रोडक्शन हमारा जो मिक्स है, सेल्स का मिक्स डेफिनेटली इंप्रूव हो रहा है, जो कि हमारे ओवरऑल मार्जिन को थोड़ा सा प्रोत्साहन दे रहा है आने वाले टाइम में। और आने वाले टाइम में हम यही होप करते हैं कि ये वाला जो मिक्स है इम्प्रूवमेंट, ये लागू रहेगा ताकि हम ओवरऑल अच्छा मार्जिन दे सकें।
ओके श्योर सर, तो यहाँ पर फोकस रहेगा। क्विकली uh, आखिरी सवाल आपसे जानना चाहेंगे, प्रोडक्ट लॉन्चेस को लेकर क्या आगे स्ट्रैटेजी है? काफी सारे नए प्रोडक्ट्स, इनोवेटिव प्रोडक्ट्स आपने लॉन्च किए, बट वहां पर और क्या एक्शन देख सकते हैं ahead of festive season sir? Demand बढ़ेगी, ऑल्सो एक्विजिशंस है कुछ पाइपलाइन में?
तो हमने फर्स्ट क्वार्टर में ऑलरेडी दस नए प्रोडक्ट मार्केट में रखे हैं और ये प्रोडक्ट्स इकोनॉमी, मीडियम और लग्जरी सेगमेंट्स में सब जगह पे हमने रखे हैं। काफी एक्साइटिंग प्रोडक्ट्स हैं, नए नए फिनिशेस, नए नए टेक्सचर्स हमने मार्केट में दिए हैं। हमारे पास लगभग 40 प्रोडक्ट हैं जो कि बिल्कुल इनोवेटिव प्रोडक्ट्स हैं, जो कि किसी भी कंपटीशन के पास नहीं है, और कुछ ऐसी फिनिशेस और टेक्सचर्स हमने मार्केट में रखी हैं जो कस्टमर के लिए काफी अट्रैक्टिव रहेंगी और हम समझते हैं कि उनको काफी एक्साइटिंग रहेगा अगर वो उस चीजों से अपने घर को डेकोरेट करें। तो हम समझते हैं कि इनोवेशन के मामले में Asian Paints हमेशा आगे रही है और हम नए नए प्रोडक्ट्स हमारे पास सेकंड क्वार्टर में भी हम कई इंट्रोड्यूस करेंगे ओवरऑल, और हमें लगता है कि ये जो कार्यक्रम है जा, जारी रहेगा। इसके साथ साथ नए नए मार्केटिंग प्रोग्राम्स, नए नए मार्केटिंग कैंपेन्स भी हम कर रहे हैं और ये ओवरऑल ये जो सिलसिला है ये जारी रहेगा ताकि हम सेकंड क्वार्टर और थर्ड क्वार्टर में कस्टमर को एक्साइट कर सकें।
ऑल राइट, सो कंटिन्यू करेंगे प्रोडक्ट लॉन्चेस सेकंड क्वार्टर में भी। बहुत बहुत शुक्रिया अमित जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।